नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो मैंने स्वामिन जी के लिए बनाया है, जिन्होंने कमेंट किया था कि इस तरीके का LED board जिसमें बहुत तरीके का TRINSITION होता है, इतने तरह का TRINSITION LED board में कैसे किया जाता है। इस तरह के LED board बनाने के लिए एक micro controller based circuit board का यूज़ करना पड़ेगा, जिसका कनेक्शन आगे वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ। तो इस LED board में आप लोग देख रहे हैं कि welcome लिखा हुआ है और welcome जो वर्ड है इसका TRINSITION बहुत तरीके से, मतलब सात आठ तरीके से इसमें TRINSITION हो रहा है। और LED board बनाने का जो बेसिक प्रोसीड्योर है वो सेम है सभी LED board बोर्ड्स में, जैसे तीन तीन करके एलईडी सीरीज़ में और उसके बाद एक रजिस्टर लगाते हैं। और मैं ज़्यादातर LED बोर्ड्स में वन के का रजिस्टर और तीन एलईडी सीरीज़ में यूज़ करता हूँ, लेकिन ज़्यादातर लोग एलईडी का जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा रखने के लिए तीन एलईडी सीरीज़ में देते हैं और उसके बाद एक 330 ओम्स का रजिस्टर लगा लगाते हैं वहाँ पे। और पावर सप्लाई हम लोग डीसी 12 वोल्ट ही यूज़ करते हैं, इसके लिए 12 वोल्ट का एसएमपीएस या ट्रांसफार्मर बेस्ड पावर सप्लाई। तो नॉर्मली इस बोर्ड का ब्राइटनेस भी बहुत ही ज़्यादा है। अब तक मैं कैमरे का ब्राइटनेस कम करके चला रहा था ताकि TRINSITION ठीक तरीके से समझ में आए। तो ये वाला LED board जो है इसके पीछे कौन सा सर्किट लगा हुआ है चलिए देख लेते हैं। और इसका जो फ्रेम है मैंने सिंपली लकड़ी से बनाया है। तो यहाँ पे जो सर्किट बोर्ड लगाया हुआ है ये एक लोकल मेड सर्किट बोर्ड है, जिसको welcome board भी कहा जाता है, क्योंकि ये जो बोर्ड बनाया गया है ये एक सेवन चैनल का TRINSITION बोर्ड है और जो welcome जो वर्ड है welcome word में भी सेवन लेटर्स होते हैं, तो इसीलिए इसको welcome board कहा जाता है। लेकिन इसमें आप लोग ध्यान दीजिएगा तो देखिएगा इसमें ट्वेल्व ट्रांजिस्टर्स है, ट्वेल्व स्विचिंग ट्रांजिस्टर्स है। तो यहाँ पे सेवन चैनल यूज़ किया गया है welcome के लिए, welcome word के लिए, और फाइव चैनल है चेजर बोर्ड के लिए या साइड में लगा हुआ जो रनिंग चेन है उसके लिए। तो यहाँ पे कुल मिला के ट्वेल्व ट्रांजि नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स है। टोटल इसमें ट्वेल्व ट्रांजिस्टर्स है, जिसमें से सेवन TRINSITION के लिए यूज़ हो रहा है welcome word के लिए, और फाइव है चेजर बोर्ड के लिए। अगर आपको इससे भी ज़्यादा चैनल का बोर्ड चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, लेकिन उसके लिए पहले से ऑर्डर देना पड़ेगा। तो दोस्तों इस बोर्ड का, इस सर्किट बोर्ड का पीछे की तरफ से और आगे की तरफ से दोनों तरफ से मैं आपको, आप लोगों को सर्किट डायग्राम दिखाऊंगा, कनेक्शन किस तरीके से किया जाता है। तो पहले इस बोर्ड में देख लीजिए, पीछे की तरफ से देख लीजिए। यहाँ पे सबसे पहले ये वाला है पॉजिटिव का कनेक्शन पावर सप्लाई का, और ये वाला है नेगेटिव पावर सप्लाई का कनेक्शन, क्योंकि सभी बोर्ड में, सर्किट बोर्ड में पावर सप्लाई तो देना ही पड़ता है। यहाँ पे देखिए ट्वेल्व ट्रांजिस्टर्स लगा हुआ है, जिसमें से काउंटिंग करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे एक नंबर, दो नंबर, तीन, चार और पाँच। यहाँ पे पाँच ट्रांजिस्टर्स चेजर बोर्ड के लिए है, मतलब ये पांचों का कनेक्शन चेजर बोर्ड बोर्ड से होगा। और इस बोर्ड में मैं एक बात बता दूं, ये है नेगेटिव को कॉमन रख के पॉजिटिव को स्विचिंग करने वाला बोर्ड। दूसरा टाइप्स का एक बोर्ड भी मिलता है, मतलब सेम ही बोर्ड, सर्किट सेम ही रहेगा, लेकिन उसमें क्या होगा, पॉजिटिव कॉमन रहेगा और नेगेटिव को स्विच कराना पड़ेगा। तो आप लोग जिस तरीके से एलईडी का कनेक्शन करेंगे, एलईडी जो सीरीज़ में कनेक्शन होता है उसका कनेक्शन जिस तरीके से करेंगे उसी टाइप्स का बोर्ड आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद देखिए, उसके बाद सात ट्रांजिस्टर्स है। देखिए मार्किंग कर रहा हूँ, one two three four five six seven. यहाँ पे देखिए सात ट्रांजिस्टर्स है, ठीक है। तो ये क्या है, ये है TRISION के लिए, मतलब आपके LED BOARD में जितने लेटर्स है, यहाँ पे मैंने तो वेलकम यूज़ किया है, W E L C O M E. यहाँ पे देखिए W E L C O M E, मतलब सातों लेटर्स के लिए सातों पॉइंट है ट्रांजिस्टर्स का। तो वेलकम जो जो वर्ड है इसका नेगेटिव सारा कॉमन कर दिया है और पॉजिटिव है जो है डब्लू का पॉजिटिव एक्स से जुड़ा है, ई का पॉजिटिव टू से जुड़ा है, इसी इस तरीके से मैंने यहाँ पे कनेक्शन किया है। और उसी तरीके से TRISION का जो प्रोग्राम है, ये जो माइक्रो कंट्रोलर है इसमें सेट है, प्रोग्राम सेट किया हुआ है, ठीक है। और आगे की तरफ से भी दिखा रहे हैं, चलिए आगे की तरफ भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है इस सर्किट का टॉप व्यू। अब तक मैं इस सर्किट का बॉटम व्यू दिखा रहा था, अभी ये है टॉप व्यू। टॉप काउंटिंग किस तरीके, मैंने किस तरफ से किया था, यहाँ से। तो यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब ये फाइव ट्रांजिस्टर हो गया चेजर एलईडीज के लिए। उसके बाद का ये जो ट्रांजिस्टर्स था ये है लेटर्स के लिए, वन फाइव सिक्स सेवन, ये सेवन ट्रांजिस्टर हो गया वेलकम वर्ड के लिए। तो यहाँ पे डायग्राम वेलकम लिख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं एलईडी का जो कनेक्शन है, मतलब ये वेलकम किस तरीके से एलईडी से बनाया गया है, इस वीडियो में मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पहले का मेरा LED BOARD का जितना भी वीडियोस है वहाँ पे इसका डिस्कस मैंने कर दिया है। फिर भी कोई दिक्कत है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ये जो सर्किट बोर्ड है, TRISION और चेजर का एक ही सर्किट बोर्ड में कंबाइन करके जो बनाया गया है, इसका डायग्राम मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो एलईडी से लिखा हुआ वेलकम जो है ये इस वीडियो में मैं नहीं दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये पहले मैं दिखा चुका हूँ। मेरे चैनल पे विजिट करके वो वीडियोस भी आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए साइड का जो चेज़र है, चेज़र एलईडीज़ है, उसको भी मैं इस तरीके से दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये जो बार मैंने बनाया है इसमें छः एलईडीज़ होगा। देखिए छः एलईडीज़, मतलब मैं इस तरीके से क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे TRISION जब हम लोग करेंगे एक एक सेट को, सेट का जो कनेक्शन है उससे चेजर बोर्ड का कनेक्शन होगा। मतलब यहाँ पे मैंने इस तरीके से छः छः एलईडीज़ का सेट यहाँ पे होगा और सभी का जो ग्राउंड है, यहाँ पे मैं ब्लू कलर से ग्राउंड दिखा रहा हूँ, तो सभी का जो ग्राउंड का कनेक्शन है, देखिए सभी का जो ग्राउंड का कनेक्शन है ये कॉमन रहेगा और पॉजिटिव वो जाएगा इस तरीके से। इसका पॉजिटिव चला गया एक नंबर ट्रांजिस्टर में, दो का चला गया दो नंबर में, तीन का तीन नंबर में, चार का चार नंबर में और पाँच यहाँ पे। ठीक इसी तरीके से चेजर बोर्ड का कनेक्शन कंटिन्यू होगा। यहाँ पे फोर फाइव फिर से शुरू होगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है फाइव, उसके बाद one two three four five, इस तरीके से chaser board, chaser LEDs continue होगा, ठीक है। और ये जो वेलकम लेटर लिखा हुआ है इसका भी सारा नेगेटिव्स जितना है नेगेटिव्स कॉमन होगा, सभी में कॉमन हो गया और पॉजिटिव यहाँ से स्विचिंग हो गया। तो ये ग्रीन कलर से मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए कोई दिक्कत नहीं, अगर आप लोग ये एक नंबर यहाँ से शुरू करना चाहते हैं तो यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखाने के लिए देखिए यहाँ से ही शुरू करता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः और ये हो गया सात। मतलब इसी तरीके से इस बोर्ड का कनेक्शन होते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।